हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया। आजकल थिएटर की तरफ कोई जा ही नहीं रहा है। ओटीटी इतना भारी पड़ चुका है कि फिर चाहे बॉलीवुड हो या हॉलीवुड हो, उसकी जो मूवियाँ हैं थिएटर की तरफ जो है आती ज़रूर हैं, लेकिन पब्लिक को खींच नहीं पाती हैं। फिर चाहे मूवी बड़े प्रोडक्शन से निकल कर आई हो या फिर बड़े सितारे उसमें नज़र आ रहे हों या फिर कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा हो, क्योंकि जो है भाई जब से कोरोना आया है, जब से ओटीटी कुछ ज़्यादा ही भारी पड़ गया है। जो सितारे जो हैं थिएटर में अपनी कलाकारी नहीं दिखा पाए, वो ओटीटी पे बहुत अच्छी कलाकारी दिखा रहे हैं और काफ़ी पॉपुलर होते जा रहे हैं और पैकेज भी उनका बड़ा होते जा रहा है। ऐसे में जो है मैं बात करूंगी आपके rohit shetty की, जो कि एक काफ़ी बेस्ट प्रोडक्शन या प्रोड्यूसर बोल सकते हैं। उनकी मूवी फैंस को काफ़ी पसंद आती है। उसमें जो है गाड़ी उछलना फेंकना बहुत ज़्यादा देखा जाता है। जैसे आपने golmal देखी हो, चेन्नई एक्सप्रेस देखी हो या simbha देखी हो, तो उनकी फैंस को जो मूवी है वो काफ़ी पसंद आती है। अब बात करें आपके जो है रणवीर सिंह की, आजकल उनकी किस्मत कह सकते हैं कुछ पीछे हट रही है, क्योंकि फैंस उनकी मूवी को देखने के लिए थिएटर पे भीड़ लगा देते थे। वो काफ़ी हिट मूवी दे चुके हैं अपने फैंस को। अब बात करें जैसे 83 आई है या ये सर्कस आई है, फैंस के दिल पर उनकी कहानी का कुछ असर ही नहीं पड़ रहा है या उनकी एक्टिंग का। ऐसे में जो है rohit shetty अपनी मूवी में काफ़ी सितारों को साथ में जोड़कर चलते हैं। सर्कस मूवी में भी उन्होंने काफ़ी सितारों को अपने साथ जोड़ा, लेकिन फैंस के दिल पर वो कहानी ना तो अच्छी लगी। जब टीज़र आया तो फैंस को हंसाया जरूर था, लेकिन काफ़ी फैंस ने उस टीज़र की काफ़ी मजाक बनाई थी, कहा था क्या बनाकर रख दिया है, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा। फैंस को उम्मीद थी शायद हो सकता है थिएटर में जब हम देखेंगे तो इसे देखकर हमारा मन खुश हो जाएगा, जो हमें टीज़र में नहीं दिखाया वो हो सकता है मूवी में नजर आए। लेकिन वहां जाकर फैंस की निराश इतना ज़्यादा था कि 25 दिसंबर को थिएटर जो है खाली पड़े थे, यानी कि सर्कस मूवी की टिकट बिक नहीं रही थी। तो ऐसे में जो है कह सकते हैं 150 करोड़ रुपया मूवी पे लगा है। अगर उतना भी नहीं निकला तो समझ सकते हैं rohit shetty को काफ़ी बड़ा झटका लगने वाला है। उसी के बीच में न्यूज़ निकल कर आई है, सिर्फ इसका कलेक्शन 20 करोड़ 85 लाख का हुआ है 3 दिन में, और तीसरे दिन तो ये बिल्कुल धड़ाम से नीचे गिर गई है, इसका कलेक्शन बिल्कुल डाउन रहा है। तो ऐसे में जो है आजकल मूवी का ना तो कॉन्सेप्ट अच्छा आता है या फिर ओटीटी कुछ ज़्यादा ही भारी पड़ गया है। आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।